To find time, हमें समय बताना है। समय तो हम ऐसे भी बता देंगे क्या समय हो रहा है अभी, लेकिन ऐसे समय नहीं बताना है। अगर मैं आपसे कहूं three hours fifty minute after one fifteen P M, मतलब three hours fifty minute after, मतलब वन फिफ्टीन के बाद थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट आपको बताने हैं। Hello students, welcome back to my channel Missus Shikshawali. अगर मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज का हमारा टॉपिक है class five measurement of time part five. तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो Measurement of time, measurement मतलब नापना, टाइम मतलब समय नापना। समय नापने के पार्ट वन में हमने स्पेसिफिकेशंस ऑफ टाइम देखी थी, एनालॉग क्लॉक के बारे में पढ़ा था, डिजिटल क्लॉक के बारे में पढ़ा था, और क्या देखा था, conversion of higher unit to lower unit. Part two में हमने देखा था conversion of lower to higher and addition of time. Part three में subtraction of time and twenty four hour clock. Part four में हमने क्या देखा था, calculation of duration of an activity. अब हम क्या देखेंगे पार्ट फाइव में, To find time, हमें समय बताना है। समय तो हम ऐसे भी बता देंगे क्या समय हो रहा है अभी, अभी दिन के एक बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं, लेकिन ऐसे समय नहीं बताना है। अगर मैं आपसे कहूं three hours fifty minute after one fifteen P M, मतलब three hours fifty minute after, मतलब वन फिफ्टीन के बाद थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट आपको बताने हैं। या फिर मैं कहूं two hours twenty minutes before one fifteen, ठीक है, उसके पहले या उसके बाद का टाइम आपसे पूछूं, ऐसे करके आपको टाइम फाइंड करना होगा। तो चलिए देखते हैं पार्ट फाइव में to find time. Now see this, what will be three hours fifty minute after two fifteen? After मतलब two fifteen P M के बाद, three hours fifty minute after two fifteen, ठीक है, तो two fifteen P M, ठीक है। अब आपको three hours और fifty minute, तो three hours क्या है, ये है three और fifty मिनट्स ये है, ठीक है। ऐड कर दो जरा, क्या हो जाएगा सिक्सटी फाइव, ठीक है, और ये क्या हो गया फाइव, ठीक है, five hours and sixty five minute हो गए, ठीक। लेकिन सिक्सटी फाइव मिनट्स को कैसे ब्रेक कर सकते हैं, सिक्सटी प्लस फाइव, ठीक है, तो सिक्सटी मिनट्स मिलके क्या बनाते हैं, वन आवर, तो एक घंटा और बढ़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा सिक्स आवर्स फाइव मिनट, मतलब छह बज के पांच मिनट। समझ गए, समझ गए या नहीं? इसको ऐसे भी कर सकते हो आप, ट्वेंटी फोर आवर्स क्लॉक में लिख लो ये टाइम, ये आपका क्या हो गया ट्वेल्व प्लस टू क्या हो गया फोर्टीन, ये मिनट्स हो गया, ये आपका क्या हो गया जीरो थ्री फिफ्टी, सेम वही करना है, ऐड कर दो सिक्सटी फाइव और ये क्या हो गया fourteen fifteen sixteen seventeen, seventeen, ठीक है। अब ये सिक्सटी फाइव फिर वही सिक्सटी मिनट्स मतलब वन आवर, आप एक आवर इधर ले आओगे तो ये क्या हो जाएगा eighteen hours and zero five minutes, eighteen मतलब छह बज के पांच मिनट। दोनों तरीके से आंसर आपका सेम ही आएगा, मतलब दो पंद्रह के तीन घंटे पचास मिनट बाद क्या टाइम होगा छह बज के पांच मिनट, कब के, इवनिंग के छह पांच पी एम। समझ गए, समझ गए या नहीं समझ गए? ठीक है, आपको बस इसमें इतने आवर्स और मिनट ऐड कर देने हैं, ठीक। अब एक देखते हैं बिफोर वाला, अभी तो हमने आफ्टर वाला देखा, अब एक बिफोर वाला देखते हैं। Now see this, to what will be time two hours forty minute before seven ten A M, मतलब सात दस सुबह के, उससे दो घंटा चालीस मिनट पहले, मतलब पहले मतलब पीछे जाना आपको, मतलब माइनस करेंगे, आफ्टर में प्लस कर रहे थे, बिफोर में माइनस, ठीक है। Seven ten minus two hours forty minute, जरा करो, टेन में से फोर्टी कौन माइनस कर पाएगा, आप कर लेंगे, करिए, मैं नहीं कर पाऊंगी, तो मैं क्या करूंगी, आवर्स को कहूंगी नॉक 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 नॉक, और मैं आवर्स से कहूंगी मुझे एक घंटा उधार दे दो। एक घंटा जब आवर्स उधार देगा तो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी मिनट्स, ठीक है। तो सिक्सटी ये क्या हो जाएगा, sixty plus ten seventy, seventy minus forty कितना होगा थर्टी, और यहाँ पर क्या बचा, जब इन्होंने एक उधार दे दिया सिक्स, सिक्स में से टू गया फोर, तो क्या हो जाएगा फोर थर्टी ए एम। सुबह के साढ़े सात बजे से दो घंटा चालीस, सुबह के साढ़े सात नहीं, सुबह के सात बज के दस मिनट से दो घंटा चालीस मिनट पहले क्या टाइम होगा, सुबह के चार बज के तीस मिनट, ठीक है, फोर थर्टी ए एम, ठीक है, सात दस से दो घंटा चालीस मिनट पहले होगा four thirty A M. I hope आप समझ गए। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, फिर हमारा ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो जाएगा।
Now see this, to find time में एक word problem वाले भी क्वेश्चन आते हैं, वो कैसे सॉल्व करेंगे। Pallavi join the office on fourth March. Pallavi ने फोर्थ मार्च को ऑफिस ज्वाइन किया and after a short period of sixty nine days, sixty nine days work किया, उसके बाद उन्होंने जॉब छोड़ दी, ठीक है। When did she leave the job? Fourth March को ज्वाइन किया था, सिक्सटी नाइन डेज वर्क किया, तो उन्होंने जॉब कब छोड़ी, आप कैसे बताएंगे? चलिए अब ये बताइए, पहले तो मार्च कितने डेज का होता है, पहले मुझे ये बताइए मार्च कितने डेज का होता है। मार्च होता है थर्टी वन डेज का, ठीक है। तो फोर्थ मार्च से पल्लवी, आप थ्योरी लिखेंगे, started from fourth to thirty first March. कितने डेज हुए? फोर्थ मार्च से थर्टी फर्स्ट मार्च तक कितने डेज हुए? ट्वेंटी एट डेज, ठीक है। टोटल हुए ट्वेंटी एट डेज मार्च के। अप्रैल कितने डेज का होता है? अप्रैल के कितने डेज होते हैं बताइए? मार्च के थर्टी वन होते हैं तो अप्रैल में कितने होंगे? थर्टी डेज, ठीक है। टोटल कितने हो गए ये? फिफ्टी एट डेज। मार्च अप्रैल के मिला के फिफ्टी एट हो गए, ठीक है। अब उन्होंने कितने दिन काम किया था? सिक्सटी नाइन डेज, मतलब फिफ्टी एट के बाद उन्होंने मार्च अप्रैल तो काम किया ही किया, मार्च के अट्ठाईस दिन, अप्रैल के तीस दिन, लेकिन उन्होंने तो सिक्सटी नाइन डेज वर्क किया था, मतलब कुछ डेज उन्होंने मई में भी वर्क किया है। तो कितने दिन मई में वर्क करेंगे? टोटल डेज कितने हैं? Sixty nine minus fifty eight days. Total days में से आपने क्या माइनस किया? मार्च अप्रैल वाले कितने आए? Eleven days. तो Pallavi worked in May, Pallavi worked in May for eleven days. मई में कितने दिन वर्क किया? Eleven days. तो उन्होंने जॉब कब छोड़ी? She left on she left job on twelfth May. मई के ग्यारह दिन तो उन्होंने जॉब की ना, लेफ्ट कब की? ट्वेल्थ मई। I hope आप समझ गए। देखो एक बार फिर से देख लो, स्टार्टेड फ्रॉम फोर्थ मार्च, ठीक है। तो फोर्थ मार्च से थर्टी फर्स्ट मार्च तक कितने दिन हो गए? काउंट कीजिए।
Twenty eight, ठीक है। फिर अप्रैल के कितने डेज होते हैं? Thirty days. Total कितने हुए? Fifty eight days. Fifty eight days work किया उन्होंने मार्च और अप्रैल में। फिर टोटल डेज उन्होंने कितने किए थे? Sixty nine. तो sixty nine minus fifty eight, eleven days, मतलब ग्यारह दिन उन्होंने मई में भी वर्क किया है। तो ग्यारह दिन मई में वर्क कर लिया, तो जॉब कब लीव की उन्होंने? ट्वेल्थ मई को जॉब लीव कर दी थी, ठीक है। Is it clear? अब देखते हैं आज का मैथ फैक्ट क्या है। Now today's math fact is four is the only number that has same numbers of letter as the number itself. Four एक अकेला ऐसा नंबर है जिसमें same numbers of letter है। देखिए वन टू थ्री फोर। अगर आपको कोई और ऐसा नंबर पता हो जिसमें सेम नंबर ऑफ लेटर्स हो तो प्लीज कमेंट में बताइए। So in this I have told you the unique concept of finding the time. I am a math fact. Keep watching my series. Bye bye. Happy learning.
Thank you for watching my video. Please like, comment and subscribe my channel and also press the bell icon for the notification. Bye bye. Happy learning.